एजेंसीज हैं उनकी जानिब से पाकिस्तान की जो दर्जा बंदी है वो मनफी और सियासी अदम इस्तेहकाम के बायस पाकिस्तान के दिवालिया होने का इम्कान।
आपने पहले दहशतगर्दी को इंडस्ट्री बनाया, बहुत पैसा बनाया।
नो मनी फॉर टेरर, इसके ऊपर उनकी कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि इम्पोज कॉस्ट ऑन नेशंस, कि उन कौमों पर, उन नेशंस पर जो है, अ, उन्होंने कहा कि उसके लिए जो कौमें दहशतगर्दी को सपोर्ट करती।
PM Modi targets Pakistan China at NMFT meet के कीमत अदा करनी पड़े उन अकवाम को, उन ममालिक को जो कि दहशत गर्दी की मदद या मुआवनत करते हैं। ने पाकिस्तान को दहशत गर्दी का एपी सेंटर करार।
उन्होंने भी तकरीर की, उन्होंने भी मोर और लेस यही बातें की कि दहशत गर्दी जो है अभी तक एक बहुत बड़ा मसला है, क्योंकि कुछ रियासतें जो हैं अभी तक उनको सपोर्ट कर रही हैं। सत्तर से ज़्यादा ममालिक इसमें शिरकत कर रहे हैं और बहुत सी मल्टीलैटरल ऑर्गेनाइजेशंस भी हैं जिसमें एफ ए टी एफ भी है, वो भी इसमें शिरकत कर रहा है।
पाकिस्तान जो है वो अपनी ख़ारजा पॉलिसी, उसकी ख़ारजा पॉलिसी के लिए दहशत गर्दी को वो इस्तेमाल करता है अपने ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने के लिए। और कुछ
आपने ये छोटा सा क्लिप देखा, आप देख सकते हैं किस तरीके से Pakistani media का और पाकिस्तानी पत्रकारों का रिएक्शन है। भारत ने पाकिस्तान को एक टेररिस्ट कंट्री से कनेक्ट किया तो, और इसमें कोई बहुत बड़ी नई बात नहीं है। दुनिया को पता है कि पाकिस्तान से ही ओसामा बिन लादेन मिला था। अगर अफ़गानिस्तान में अलकायदा का जो मतलब जो भी है आतंकवादी वो मारे जाते हैं तो ऐसा नहीं हो सकता कि वो पाकिस्तान में उन कभी वो रहे ना हो, कनेक्शन उनके डेफिनेटली रहे होंगे और ये सबको पता है। पहले ये पूरा वीडियो देखते हैं, वीडियो के लास्ट में करते हैं इस टॉपिक पर बात। आप से रिक्वेस्ट रहेगी कि प्लीज़ channel को सब्सक्राइब करिएगा। मैं मिलता हूँ।
में ख़बर इंडियन एक्सप्रेस की मेरे सामने मौजूद है। Impose cost on nations which back terror, के कीमत अदा करनी पड़े उन अकवाम को, उन ममालिक को जो कि दहशत गर्दी की मदद या मुआवनत करते हैं। PM Modi targets Pakistan China at NMFT meet, ये डिबेटेबल सब्जेक्ट है। क्या पाकिस्तान वाकई रियासती तौर पर ये सब कुछ करता है या फिर India ने पाकिस्तान को दहशत गर्दी का एपी सेंटर करार दिलवाने के लिए एक बड़ा ही मुनज़्ज़म और कामयाब प्रोपेगेंडा किया पूरी दुनिया में? ये डिबेटेबल सब्जेक्ट है, लेकिन जो गुफ्तगू वो कर रहे हैं आप वो सुने और उसका जवाब पाकिस्तान की तरफ से नहीं दिया जा रहा। खबर आगे कहती है कि in his inaugural speech at the third No Money for Terror conference which is being held in New Delhi, PM Narendra Modi said that if we want our citizens to be safe, we cannot wait until terror comes to our homes. कि हम उस वक्त तक का इंतज़ार नहीं कर सकते कि दहशत गर्दी जो है वो हमारे घर में घुस आए, यहाँ पर होने लगे, लिहाजा हमें कोई ना कोई एक्शन लेना लगे पड़ेगा अगर हम अपने जो सिटीजन्स हैं, अपने शहरी हैं, उनकी हिफाजत चाहते हैं। खबर के कुछ हिस्से मैं आपके सामने रख देता हूँ। In his remarks aimed at Pakistan and China, Prime Minister Narendra Modi said on Friday that while some countries support terrorism as part of their foreign policy, Others do so by blocking action against terrorists, asking the world to unite against such overt and covert backing of terror. Modi said a cost must be imposed on such countries. मैं आपको इसको समझा देता हूँ। वो कहना ये चाह रहे हैं कि पाकिस्तान जो है वो अपनी ख़ारजा पॉलिसी, उसकी ख़ारजा पॉलिसी के लिए दहशतगर्दी को वो इस्तेमाल करता है अपने ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने के लिए। और कुछ ममालिक हैं जिसमें वो चीन की तरफ रेफरेंस दे रहे हैं कि जब अमरीका और इंडिया मिलकर कुछ इंडिविजुअल्स को ब्लैकलिस्ट करने के हवाले से, उन पर आलमी पाबंदियां लगाने के हवाले से कोई एक्शन लेते हैं तो उसको ब्लॉक करता है China, being part of UN Security Council, अक़वाम मुत्तहिदा सलामती कौंसिल के रुकन होने के तौर पर चाइना उसको जो है वो रोकने की कोशिश करता है। ये कोई नई बात नहीं है। मज़े की बात यह है कि अगर पाकिस्तान ने इसका जवाब इफ़ेक्टिवली उस वक्त दिया होता जब अभी चंद महीने पहले सितंबर के महीने में जब अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली इजलास हो रहा था, हमारे वज़ीर आज़म तो स्पीच करके आ गए, यहाँ पर जो है वो जब जवाब देने की बारी आई, जब नरेंद्र मोदी के जगह जब वहाँ पर उसी यूएनजीए के इजलास में सुब्रमण्यम जयशंकर गए, उन्होंने यही इल्ज़ाम लगाया था, चीन और पाकिस्तान का रेफरेंस दिया था, उस वक्त कोई बात नहीं की गई। इंडिया से हमें ये जवाब मिलता है कि वो दुनिया के बहत्तर ममालिक के साढ़े चार सौ मंदूबीन को इकट्ठा करके पाकिस्तान और चाइना को इस तरीके से मलाइन कर।
इस वक्त भारत में एक कॉन्फ्रेंस हो रही है, एक प्रोसेस शुरू हुआ था 2018 में और ये फ्रांस का इनिशिएटिव था, नो मनी फॉर टेरर। तो ये इसकी पहली कॉन्फ्रेंस पेरिस में हुई थी, उसके बाद ये तीसरी कॉन्फ्रेंस हो रही है। 2020 में ये होना थी भारत में, लेकिन कोविड नाइन्टीन की वजह से नहीं हो सकी। अब ये उसकी तीसरी कॉन्फ्रेंस भारत में हो रही है। सत्तर से ज़्यादा ममालिक इसमें शिरकत कर रहे हैं और बहुत सी मल्टीलैटरल ऑर्गेनाइजेशंस भी हैं जिसमें एफ ए टी एफ भी है, वो भी इसमें शिरकत कर रहा है। और चाइना को तो इनवाइट किया गया था, लेकिन चाइना इसमें नहीं आया इस कॉन्फ्रेंस में। पाकिस्तान को अलबत्ता मदऊ ही नहीं किया गया, हमें कोई दावत नहीं मिली इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए। गुज़श्ता रोज़ इस कॉन्फ्रेंस की इनाग्रेशन की भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने, और उन्होंने अपने की नोट एड्रेस में बहुत सी बातें की और ख़ास तौर पे जिन बातों पे एम्फेसिस था वो यही था कि दहशतगर्दी अभी तक एक बहुत बड़ा चैलेंज है दुनिया भर के लिए, लेकिन ये चैलेंज उस वक्त तक हम उससे निपट नहीं सकते जब तक कि तमाम ममालिक एक पेज पे ना हो कि हमने हर सूरत जो है दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ मुकाबला करना है। और साथ में उन्होंने ये भी एक लिहाज से शिकवा किया कि बहुत से ममालिक हैं जो अखलाक़ी और माली एतबार से अभी तक दहशत।
भारत की तरफ से शायद कुछ पाकिस्तान को जो है वो टारगेट किया गया, या बात ऐसी की गई कि उसको इस तरह देखा जा रहा है कि ये तो चाइना और पाकिस्तान के हवाले से बात की गई, क्योंकि उन्होंने ये बात की कि एनएमएफटी की जो कॉन्फ्रेंस थी नो मनी फॉर टेरर, इसके ऊपर उनकी कॉन्फ्रेंस उन्होंने कहा कि इम्पोज कॉस्ट ऑन नेशंस, कि उन कौमों पर, उन नेशंस पर जो है उन्होंने कहा कि उसके लिए जो कौमें दहशतगर्दी को सपोर्ट करती उसके हवाले से उन्होंने कहा कि impose cost on nations which back terror. कुछ कंट्रीज ऐसे हैं कि जो फॉरेन पॉलिसी जो है वो दहशतगर्दी को इस तरीके से सपोर्ट करते हैं कि as a part of their foreign policy. तो क्या आप समझते हैं कि अभी तो कोई ऐसा मामला नहीं हुआ, यानी पाकिस्तान तो एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट से भी निकल गया और फिर लेकिन फिर भी क्या ये जो है ये चाइना और पाकिस्तान के हवाले से ही ये बात की गई?
देखें जी, जब ये कोई भी किसी किस्म की एक्सचेंज हो रही हो इन मुल्कों के दरमियान इस खित्ते में, ख्वाह वो इंडिया पाकिस्तान हो स्पेसिफिकली और किसी हद तक चाइना भी उसमें कभी कभी शामिल हो जाता है, तो उसमें को बहुत ज़्यादा गैस लगाने की ज़रूरत नहीं होती कि किसने किसके बारे में कहा है। आप अगर बात करें टेररिज्म की और फॉरेन पॉलिसी में टेरर फंडिंग की, तो उस बात इंडिया की तरफ से हो रही हो तो जाहिर है उसमें सौ फीसद एक श्योर और एब्सोल्यूट किस्म के यकीन के साथ आप कह सकते हैं कि ये।
तो दोस्तों ये वीडियो यहाँ पर होता है ख़त्म। आपने देखा किस तरीके से यहाँ पर रिएक्शन दिया जा रहा है कि पाकिस्तान को एक दहशतगर्द मुल्क बोला गया, चाइना को भी बोला गया। हालांकि चाइना भी एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व रहा है, आपको पता है, ऐसा कोई नई बात नहीं है। चाइनीज़ ने भी काफ़ी सपोर्ट किया है आतंकवादियों को। और पाकिस्तान, पाकिस्तान का अगर मैं फॉर एग्जांपल आपको दूं तो पाकिस्तान से कितने सारे भारत के जो टेररिस्ट एक्टिविटी में लोग इन्वॉल्व रहे उनके कनेक्शन मिले हैं, आपको तो पता है। दाऊद इब्राहिम सबको पता है कहाँ पर है, कश्मीर में, कश्मीर में जो कुछ भी होता है, जो यूथ है वो कैसे उनका ब्रेन वॉश हुआ है और किस हद तक हुआ है ये भी आपको पता है। तो ये पाकिस्तान जो अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहा है, अपने आप को बहुत आ, मतलब क्लीन साबित करने की कोशिश कर रहा है, तो ये तो आपको पता है कि ये है नहीं क्लीन। इनके यहाँ से अगर उसामा बिन लादेन पकड़ा जाता है तो इनके कुछ ज़ैद हामिद जैसे लोग क्या बोलते हैं पता है आपको? वो बोलते हैं कि भैया अमेरिका ने आज तक हमें, ज़ैद हामिद बोलता है, अमेरिका ने आज तक हमें उसामा बिन की लाश ही नहीं दिखाई, तो हम कैसे मान लें कि यहाँ से उन्होंने पकड़ा है या यहाँ से उन्होंने पकड़ के लेके मारा है उसामा बिन लादेन को। इस तरीके की हरकतें हैं। और लाहौर जैसे शहर में आतंकवादी बैठे होते हैं अलकायदा के, तालिबान के। तालिबान के ये बहुत बड़े सपोर्टर रहे। तालिबान की अफ़गानिस्तान में गवर्नमेंट आती है तो ये लोग खुशी से नाचते हैं। इमरान खान खुलेआम बोलते हैं तहरीक तालिबान पाकिस्तान से हमें बैठकर बात करनी चाहिए। आतंकवादियों से ये बैठकर बात करने तक को तैयार हैं, तो इनकी नीयत कैसी है आपको सबको पता है। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ comment सेक्शन में अपने सुझाव दें और channel को सब्सक्राइब करें अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है। जय हिंद, मैं मिलता हूँ बहुत जल्द नए वीडियो।